Hi I am master micro और आज मैं आपको regression Anaylsis बताऊंगा कि regression analysis क्या होता है। Regression analysis बिल्कुल कोरिलेशन की तरह होता है बट एक नेक्स्ट स्टेप ऑफ कोरिलेशन होता है। सो, आइए चलते हैं regression analysis बताते हैं। ये आपका बेसिकली रिलेशनशिप बताता है कि रिलेशनशिप बिटवीन टू वेरिएबल, या आप बेसिकली समझ लें कि रिलेशनशिप विद टू पीपल या फ्रेंड्स फ्रेंड्स या फैमिली। बट अगर आप मैथमेटिक्स टर्म में देखेंगी तो उसमें फ्रेंड्स फैमिली तो नहीं होगा, उसमें वेरिएबल्स होंगे एक्स वाई जी ए बी वगैरह। तो इस तरह से वो उसमें रिलेशनशिप बताता है, तो आप देख सकते हैं। और ये हर बिजनेस में अप्लाई होता है, चाहे आप कोई सा भी बिजनेस देखें, चाहे आप फाइनेंस में आप कंट्री वाइज फाइनेंस करें, स्टेट वाइज फाइनेंस करें, आपको regression analysis देखनी पड़ेगी और आप करते हैं डेटा के ऊपर ताकि आप बहुत सारी चीज़ें देख सकें। और इवन दो स्टॉक मार्केट में भी ये प्राइम फीचर है जिसकी वजह से आप स्टॉक की प्राइस देखते हैं, तो इसलिए regression analysis यूज होता है। तो इसके बहुत सारी टाइप्स हैं, इसमें लीनियर है, पॉलिनॉमियल है, सपोर्ट वेक्टर है और बाकी बाकी ये सब है। तो मैं सारी की सारी टाइप्स तो नहीं पढ़ाने वाला, बट मैं आपको ये regression आपको excel में बताऊंगा कि excel में होता क्या है। बेसिकली मैं आपको लीनियर regression से लेते हुए चलूँगा क्योंकि लीनियर regression सबसे आसान regression है in all all types of regression. ये ये एक फॉर्मूला है जो कि बहुत सिंपल फॉर्मूला है और आपने इस फॉर्मूले से देख के कुछ आपको हिंट मिल जाएगी जो आपने मैथ्स में पढ़ा होगा ऑफ ऑफ लाइन का formula y is equal to m x plus c से या पी एक्स प्लस ए से, सही है। बट हम लोग यहाँ पर एरर को भी ऐड करते हैं क्योंकि एरर हमारा इसलिए ऐड होता है क्योंकि ह्यूमन एरर यहाँ पर होता है, यहाँ पर एरर का चांस होता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप कोरिलेशन आप देखेंगे तो कोरिलेशन में आपके 90%, 95% और 99% सही होते हैं आपके जवाब। तो जो आपके बाकी 5% बचा या 1% बचा तो वो वो जो परसेंटेज आई जो बची वो हमारी एरर में आ गई, क्योंकि we we can not be correct on hundred percent. हमने कोई प्रोडक्ट नहीं देखा होगा इन द मार्केट जो हंड्रेड परसेंट करेक्ट हो। तो वहाँ पर हम लोग एरर का लिखते हैं कि एक परसेंट एरर का चांसेस हो सकते हैं। तो इस इसकी वजह से हम लोग ई लिख प्लस ई करते हैं एज एरर और इसे डिनोट करते हैं अलग से। और अगर अगर आप आगे जाएं तो ये लीनियर regression की यहाँ पर चार्ट है, तो मैं ये आपको चार्ट बनाना सिखाऊंगा। ये आर स्क्वायर क्या होता है ये भी बताऊंगा, ये आर स्क्वायर परसेंटेज में निकलता है और फिर पी वैल्यू क्या होती है, तो ये सब बताऊंगा in excel.
तो मगर सबसे पहले मैं स्कैटर्ड प्लॉट बनाना सिखाऊंगा। फॉर एग्जांपल ये एक जिसकी वजह से हम लोग डेटा एक्सट्रैक्ट करते हैं। तो आए चलते हैं excel के अंदर। ये मेरा एक छोटा सा डेटा है of temperature, price of ice cream and unit sold. इसको मैं टेबल फॉर्मेट पे किया है बाय कंट्रोल टी। इसको मैं सबसे पहले मैं स्कैटर्ड प्लॉट में कर रहा हूँ। तो स्कैटर्ड प्लॉट में आप हाईलाइट करके भी जा सकते हैं और बगैर हाईलाइट के भी करके भी जा सकते हैं। मैं अब भी बगैर हाईलाइट करके जा रहा हूँ और इंसर्ट पे गया और यहाँ पर मेरे ग्राफ आ गए, काफ़ी ग्राफ आ गए, स्पार्कलिंग भी है मेरे पास और काफ़ी ग्राफ है जैसे मैप वगैरह। तो मैं इस मुझे स्कैटर्ड प्लॉट चाहिए, तो स्कैटर्ड प्लॉट में भी आपके पास डिफरेंट वैरायटीज़ है। मैं ये वाला पहला वाला स्कैटर्ड प्लॉट ले रहा हूँ और अप्लाई कर रहा हूँ। जैसे मैंने अप्लाई किया तो यहाँ पर मेरे पास कोई डेटा नहीं आया, तो मैं सिलेक्ट डेटा डेटा के ऊपर गया और क्लिक किया और यहाँ पर मैं ऐड कर दूँगा। तो बेसिकली ये ये विंडोज़ में भी ऐसे ही आता है और मैकबुक में भी आता है, तो आप दोनों तरीके से सेम है, ये डेटा प्रोवाइड कर सकते हैं, बट थोड़ा बहुत डिफरेंस है इन द टेबल जो फॉर्मेट है। एक्स वैल्यू जो आप डालना चाह रहे हैं और वाई वैल्यू जो आप जिसके ऊपर डिपेंडेंट होगा। एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के बारे में बताया था मैंने आपको, रिलेशनशिप होता है और एक्स आपका होता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल और वाई होता है डिपेंडेंट वेरिएबल। सो आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल वो होता है जिसको आप आप निकालना चाह रहे हैं और वाई जो होता है वो डिपेंडेंट होता है, वो कांस्टेंट होता है, उसको चेंज आप नहीं कर सकते, तो वाई आपका डिपेंडेंट वेरिएबल होता है। तो इस तरह से आप एक्स एंड वाई की वैल्यू यहाँ मैं यहाँ पर पुट कर रहा हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल मैं दो दोनों यहाँ पर पुट किए, एक्स की वैल्यू और वाई की वैल्यू भी मैं यहाँ पर पुट करूँगा। मैं मैं यहाँ पर डबल फिगर ले रहा हूँ, मल्टी regression ले रहा हूँ यहाँ पर, मगर आप सिंगल सिंगल करके सिंपल regression भी ले सकते हैं यहाँ पर और जस्ट यहाँ पर ओके कर दें। जब आप ओके करेंगे तो आपका ये प्लॉट बन गया। अब इस प्लॉट बन गया, ये बहुत सिंपल प्लॉट है, इसको जैसा आप हाईलाइट कर सकते हैं और इसको आप तमीज़ से कर सकते हैं बाय यूनिट सोल्ड। अगर ऊपर अगर आपको चार्ट में नहीं चाहिए तो आप कोई और नाम दे सकते हैं इसे, और आप ये बॉक्स खुल जाएगा आपका और इधर आप एडिटिंग वगैरह कर सकते हैं अपनी ग्राफ की और जो आपकी मर्ज़ी चाहिए वो कर सकते हैं। बाकी ऊपर भी ऑप्शंस हैं, ऊपर की आप ऑप्शन देख सकते हैं। अगर आपको चार्ट चेंज करना है, अगर आपको ये चार्ट नहीं चाहिए तो ये बाकी चार्ट्स हैं, तो इनको आप देख सकते हैं। सो आप ये कर सकते हैं। फिर इसके बाद आप आ, अगर आप इसी में और डेटा ऐड करना चाहते हैं तो आप सिलेक्ट डेटा पे जाकर ऐड पे ऑप्शन डाल के और इसमें डेटा और ऐड कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। फिर आप स्विच द कॉलम कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपको टेम्परेचर का कॉलम नहीं चाहिए side on the Y axis, ये ये कॉलम चाहिए ऑन एक्स एक्सिस, तो आप स्विच कर सकते हैं। तो ये आपके पास ऑप्शन है। फिर उसके बाद आपके पास काफ़ी चार्ट्स ऑप्शन है, इसको आप देख सकते हैं। बट मैं जो रिकमेंड करूँगा वो करूँगा क्विक लेआउट पर। क्विक लेआउट पे आप अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे काफ़ी ऑप्शन हैं, बट मैं, मैं बेसिकली ये वाली ऑप्शन चूज़ करता हूँ लेआउट 9 और यहाँ पर क्लिक करता हूँ। लेआउट 9 की वजह से ये होता है कि मुझे y is equals to M x plus C की लाइन, लाइन भी पता चल जाती है कि ये लाइन है क्या, और आर स्क्वायर भी पता चल जाता है मुझे कि ये आर स्क्वायर कितना है। आर स्क्वायर हमेशा हमें ये बताता है कि पॉइंट्स कहाँ पर है और लाइन कहाँ पर बन रही है। तो ये आपका ये भी बताता है, ये बताता है आपका कोरिलेशन बताता है, और आर स्क्वायर ये बताता है कि आपके रिलेशनशिप कैसे चल रही है। तो 0.5 से ऊपर की जो चीज़ होगी उसमें वो होगी आपकी स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप, और 0.5 से नीचे होगी वो होगी वीक रिलेशनशिप। अगर ये रिलेशनशिप नेगेटिव जा रही है तो आपकी नेगेटिव रिलेशनशिप है, इसका मतलब है टेम्परेचर बढ़ रहा है तो आपके यूनिट सोल्ड कम होने, तो ये नेगेटिव है। अगर आपका टेम्परेचर बढ़ रहा है और यूनिट भी बढ़ रहे हैं तो इसका मतलब ये पॉजिटिव रिलेशनशिप है। बट आपका वीक और पॉजिटिव पता चलेगा बाय 0.5 से ज़्यादा और 0.5 से कम। बेसिकली आर स्क्वायर हमारा नेगेटिव वन टू वन होता है। अब मैं बेसिकली आपका regression Anaylsis करूँगा जो कि मैं करना चाह रहा हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर अपना regression करूँगा तो सबसे पहले हम लोग डेटा पे जाते हैं। जैसे हम लोग डेटा पे क्लिक किया तो यहाँ पर डेटा Analysis पे चले गए। जैसे मैंने आपको बताया था हम डेटा Analysis पे गए और यहाँ पर क्लिक किया तो यहाँ पर हम लोग कोरिलेशन नहीं करेंगे, यहाँ पर हम लोग सैम्पलिंग नहीं करेंगे, यहाँ पर हम लोग बाकी टेस्ट नहीं करेंगे, हम लोग regression Anaylsis करेंगे और regression Anaylsis आपको यहाँ पर है। तो यहाँ पर हमने क्लिक किया और जस्ट ओके किया। तो ये मुझसे दोबारा पूछ रहा है कि इनपुट आपको क्या चाहिए, तो ये x की वैल्यू पूछ रहा है, तो मैं बेसिकली x की वैल्यू यहाँ से लेकर यहाँ तक डाल दूंगा और फिर मुझे y की वैल्यू पूछ रहा है वो मुझसे, तो y की वैल्यू यहाँ से लेकर यहाँ तक डाल दूंगा। अब मैं यहाँ पर लेबल्स पे क्लिक करूँगा क्योंकि मैंने हेडर्स भी डाले, जिसकी वजह से कॉन्फिडेंस इंटरवल आपके ऊपर है कि आप कौन सा लेना चाहते हैं, तो मैंने आपके ऊपर छोड़ा, वैसे मैं 95% ले रहा हूँ। ये यहाँ पर ऑप्शन है ऑफ न्यू शीट की भी और न्यू वर्कबुक की भी, बट यहाँ पर मैं रेंज डिफाइन कर रहा हूँ कि मुझे यहाँ पर, यहाँ पर चाहिए मुझे डेटा। अब आपके पास काफ़ी चीज़ें, तो आप, आप देखें कि आपको क्या क्या चाहिए और उस हिसाब से, जैसे फॉर एग्जांपल मुझे लाइन ऑफ बेस्ट फिट चाहिए, ये रेजिडुअल वैल्यू चाहिए और मुझे रेजिडुअल प्लॉट चाहिए, मुझे ये, ये तीन चीज़ें चाहिए और जस्ट मैं ओके करता हूँ तो ये तीन चीज़ें आ गई। सबसे पहले समरी है मेरी, तो यहाँ पर एक समरी आ गई मेरी समरी।